सो हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं एक और नए और अमेजिंग वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं दिवाली के लिए एक बहुत ही कमाल का और बहुत ही सुंदर डेकोरेशन लाइट जो है बनाने वाला हूं, जिसको कि आप बहुत ही इजीली अपने घर पे बना सकते हो और इसे दिए की तरह कहीं भी सजा सकते हो, बहुत ही सुंदर लगने वाला है। तो इस वीडियो में मैं आपको इसको रिचार्जेबल बनाकर दिखाऊंगा कि आप इसे कैसे रिचार्जेबल बना सकते हो और आप इसमें जो है कोई भी मोबाइल की बैटरी यूज कर सकते हो, कोई भी लिथियम आयन बैटरी यूज कर सकते हो। और इसमें जो है मैंने रेजिस्टेंस वगैरह सब अच्छे से लगाकर आपको दिखाया है कि इसे आप कैसे अपने घर पे बना सकते हो। तो दोस्तों चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन दबा दीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं, लेट्स मेक it.
तो दोस्तों इसे बनाने के लिए मैं मार्केट से कुछ इस तरह की जो लाइट है उसे ख़रीद कर लाया हूँ। तो ये लाइट मुझे बहुत ही आसानी से दोस्तों दिवाली के मार्केट जहाँ पे लगते हैं वहाँ पे मिल गई और एक जो है आठ रुपये की लाइट पड़ी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है लाइट देखने में। अगर आप इसकी बॉडी बनाने जाते हो और इसमें लगा हुआ सामान को अगर बनाने जाते हो अपने हाथ से तो काफ़ी खर्चा पड़ जाएगा, लगभग दस बारह रुपये लग जाएंगे। यहाँ पर एक स्विच लगा है, अंदर बैटरीज लगी हैं, एलईडी लगा है, पूरा बॉडी है, तो काफ़ी अच्छा है ये। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छी तरीके से ये जो है जल भी रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो है काफ़ी अच्छी तरीके से जल रहा है। तो ऐसे ही मैं जो है दस बारह खरीद के लाया, बारह खरीद के लाया था मैं, लेकिन मैं इस वीडियो में जो है दस यूज करूँगा। और सभी लाइटें जब जल जाएंगी एक साथ तो काफ़ी अच्छा लगेंगे दोस्तों। लेकिन इसमें एक दिक्कत है, इसमें एक बहुत बड़ी दिक्कत है कि इसमें छोटी छोटी बैटरीज लगी होती हैं जो कि कितनी देर चलेंगी, मैक्सिमम एक घंटा, दो घंटा, मैक्सिमम तीन घंटा ले लीजिए कि चलेंगी। फिर उसके बाद तो ये जो है एकदम यूज एंड थ्रो के लायक हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इसको रिचार्जेबल बनाऊंगा और पूरा का पूरा को एक बैटरी से चलाकर दिखाऊंगा कि आप कैसे इसको जो है एक बैटरी से चला सकते हो सभी को एक साथ। तो दोस्तों इसमें बाहर से कनेक्शन करने के लिए हमें जो है इसको पहले खोलना होगा। तो पीछे की तरफ आप सिंपली देख सकते हैं कि एक कैप लगा हुआ है जिसमें कि स्विच वगैरह लगे हुए हैं, तो उसको खोलना होगा। तो कोई भी आप शार्प चीज़ ले लीजिए, सिंपली इसके अंदर डालकर और थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठाएंगे तो ये जो है बहुत ही ईजिली खुल जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो है खुल चुका है और इसका बॉक्स जो है खाली है, सिर्फ जो भी इसमें है वो जो है इसके नीचे वाले कैप में लगा हुआ है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन बैटरी लगी हुई है, एक एलईडी लगा हुआ है, एक स्विच लगा हुआ है और कहीं भी यहाँ पर सोल्डरिंग वगैरह नहीं हुए हैं, ज़्यादा परफेक्टली नहीं लगा है, सिर्फ इसी तरह इसे फंसाया गया है। तो दोस्तों इसकी बैटरी अगर आप बार बार चेंज करने जाते हो तो आपको बहुत ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा और बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी, ठीक है। तो क्या करेंगे हम कि इसकी बैटरी जो है निकाल लेंगे। तीन बैटरी लगी हुई है, आसानी से निकल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बैटरी को मैंने निकाल लिया है। तो इसी तरह करके हमें सभी की बैटरी जो है निकालनी होंगी, हम जितनी लाइट्स इसमें यूज करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से हम सभी को लाते हैं और सभी की बैटरी जो है निकाल लेते हैं। सेम प्रोसेस है सभी की बैटरी को निकालने का। सिंपली आपको नीचे का जो कैप है उसको निकालना है और कैप में से बैटरी को निकाल देना है। तो चलिए दोस्तों सभी के कैप्स को खोलकर उनकी बैटरीज को अलग कर लिया जाए और फिर आगे का काम किया जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सभी के कैप्स खोलकर मैंने बैटरीज जो है निकाल दिए हैं और ये जो इधर वाला दाहिने तरफ वाला हिस्सा देख रहे हैं वो पूरी तरह से खाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी सारी बैटरियाँ मुझे मिली। तो दोस्तों सभी बैटरीज जो है अभी ठीक हैं और इनका यूज हम अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं, जैसे अपनी घड़ी वगैरह में लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए इनको साइड में रखते हैं क्योंकि इनका काम तो हमें है नहीं, इन दोनों का हमें यूज है। इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना होगा कि ये जो आप देख रहे हैं दिए की तरह है उसमें हमें छेद करना होगा। तो एक एक करके हमें सभी दियों में छेद करना होगा और इस छेद को आप ड्रिल मशीन से भी कर सकते हो या फिर आप जो है सोल्डरिंग आयरन से भी कर सकते हो, काफ़ी ईजिली हो जाएगा। तो दोस्तों मैं ये जो छेद है इसलिए बना रहा हूँ ताकि जो वायर है इसके अंदर हम डाल सकें। तो चलिए फटाफट से सभी में छेद को बना लिया जाए। तो चलिए इस पार्ट को मैं स्किप कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी में मैंने होल जो है कर दिया है। अब कोई आपको छोटा सा ब्लेड लेना है और ब्लेड की मदद से जहाँ पर छेद हुआ है सोल्डरिंग आयरन से जब छेद करेंगे तो चारों तरफ का जो सरफेस है वो थोड़ा सा अजीब हो जाता है, तो इसलिए मैं यहाँ पर काट लेता हूँ, अच्छे से फिनिशिंग दे देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी को मैंने फिनिशिंग भी दे दिया है। अब दोस्तों चलिए हम अपने मेन काम पे आते हैं। मेन काम से मेरा मतलब है कि अब इसका कनेक्शन करना शुरू करते हैं। कनेक्शन करने के लिए मैंने यहाँ पर वायर ले लिया है। वायर को आपको मोटा नहीं लेना है, पतला वायर ही लेना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने वायर को इस छेद के अंदर से डाल दिया। जो हमारा बॉक्स था उसके छेद के अंदर से मैंने वायर को डाल दिया। और दोस्तों आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि वायर को मैंने थोड़ा सा लंबा लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, हमें अपना दूसरा वाला हिस्सा उठाना है जिसमें कि बैटरी, एलईडी, स्विच वगैरह लगे थे और उस पर हमें इस वायर को कनेक्ट करना है। तो कहाँ किसे कनेक्ट करना है मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर जो एलईडी का पॉजिटिव लेग होगा उस पर आपको रेड वायर कनेक्ट करना है, जो एलईडी का नेगेटिव लेग होगा उस पर आपको जो है ब्लैक वायर कनेक्ट करना है। और नेगेटिव और पॉजिटिव आप पहचानेंगे कैसे, जो एलईडी का लेग जो है स्विच में गया है वो पॉजिटिव होगा और जो उसका दूसरा लेग होगा जो कि स्विच में नहीं गया होगा वो जो है यहाँ पर नेगेटिव लेग होगा। ठीक है दोस्तों, आपको स्विच का स्विच को यहाँ पर बाईपास कर देना है, मतलब स्विच का कनेक्शन यहाँ पे नहीं करना है। ठीक है, डायरेक्ट आपको एलईडी के लेग्स में वायर को कनेक्ट करना है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों हमें जो है कुछ इस तरीके से सोल्डरिंग कर देना है ताकि वायर जो है अच्छे से एलईडी के लेग्स को पकड़ ले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सोल्डरिंग भी हो चुकी है दोस्तों। तो यहाँ पर सोल्डरिंग वगैरह सभी कुछ हो चुकी है। ये प्रोसेस बहुत ही इजी है, आप बहुत ही आसानी से अपने घर पर इसे जो है कर लेंगे। अब क्या करना है कि वायर को खींच लेना है और जो एलईडी है ना, ये वाली एलईडी, उसको सीधा जो है हमारा जो बत्ती नुमा बना हुआ है ऊपर स्ट्रक्चर, उसके जो है गैप में लगा देना है और कुछ इस तरीके से हमारा एक जो है इस वायर से कनेक्ट हो गया। ठीक है, इसी प्रोसेस को हमें बार बार दोहराते जाना है। तो यहाँ पर मैं दूरी कितना लूँ, दस सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर ले लेता हूँ। ठीक है, पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी ठीक रहेगी। और यहाँ पर क्या करना है हमें कि वायर को कुछ इस तरीके से मोड़ देना है और दूसरे वाले में ऐसे डाल देना है। जो हमने छेद बनाया था ना, उसी छेद में कुछ इस तरीके से डाल देना है। और यहाँ पर जो है हमें कटर से कट लगाना होगा, ठीक है। यहाँ पर ये जो दोनों वायर हैं रेड और ब्लैक, उन पर जो है हमें कुछ इस तरीके से कटर से कट लगाना होगा। तो यहाँ पर आप किसी भी चीज़ से लगा सकते हो, कटर है तो कटर से या फिर ब्लेड वगैरह से भी लगा सकते हो। काफ़ी आसानी से यहाँ पर जो है कट लग जाएगा। तो यहाँ पर हम खींच कर जो है कवर को हटा लेते हैं और अंदर का जो वायर है उसको हम एक और एलईडी वाला हिस्सा उठाएंगे और उसके दोनों लेग्स पे कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर कनेक्ट करना बहुत ही ईजी है। सिंपली आपको एलईडी के पॉजिटिव लेग पे रेड वाला वायर और नेगेटिव लेग पे यहाँ पर ब्लैक वाले वायर को कनेक्ट कर देना है। तो दोनों वायर को आपको एलईडी के लेग्स के चारों तरफ ऐसे घुमा देंगे तो कनेक्ट हो जाएगा। काफ़ी ईजी है ये। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब इन पे भी सोल्डरिंग कर देते हैं। जैसा कि हमने पहले वाले पर भी इसी तरह से कनेक्ट करके सोल्डरिंग किया था, उसी तरह इस पर भी हम इसी तरह से कनेक्ट करके सोल्डरिंग कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वायर जो है एलईडी के दोनों लेग्स पे सोल्ड हो चुका है, यानी कि एलईडी के लेग्स को ये अच्छी तरीके से पकड़ चुका है। अब चलिए इसके कैप को हम सिंपली जैसे पहले वाले कैप को ऐसे बंद किए थे उसी तरह इसको भी बंद कर देंगे। एलईडी सीधा सीधा आपके बत्ती वाले गैप में होना चाहिए। तो यहाँ पर दो जो है बहुत ही ईजिली तैयार हो चुका है। अब सेम प्रोसेस करके दोस्तों हमें इसी तरह लगाते जाना है जब तक कि हमारी सभी एलईडी जो है कनेक्ट ना हो जाए। सिंपली आपको क्या करना है फिर से मैं बता देता हूं कि यहाँ पर जो वायर है उस पर कट लगाना है और जो एलईडी वाला हिस्सा है उसको लेना है और एलईडी के दोनों लेग यानी पॉजिटिव नेगेटिव पे हमें कनेक्ट कर देना है और उसको जो है फिर से सोल्ड कर देना है और ये जो है करते जाना है। और आपको हर एक के बीच में दूरी का ध्यान रखना है। जो हमने 15 सेंटीमीटर की दूरी पहले और दूसरे के बीच में रखी थी, आपको वही दूरी मेंटेन करते हुए आगे बढ़ना है। तो यहाँ पर तीन जो है देख सकते हैं कि कनेक्ट हो चुका है। अब चलिए सभी को सेम प्रोसेस से कनेक्ट कर देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस वायर के साथ मैंने सभी एलईडीज़ वाले हिस्से को कनेक्ट कर दिया और इंड में हमें दो वायर मिले हैं, एक रेड और ब्लैक, यानी कि यहाँ पे हम पावर दे देंगे तो सभी दियों में पावर जो है चली जाएगी और सभी जो है जलने लगेंगे। तो इसको पावर देने के लिए मैं यूज करूंगा यहाँ पर दो बैटरी, जिसको कि मैंने पैरेलल में कनेक्ट कर दिया है, यानी कि दोनों के पॉजिटिव को एक साथ कनेक्ट किया है, दोनों के नेगेटिव को एक साथ यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर दिया है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने दो बैटरी यूज किया है, आप चाहो तो सिर्फ एक बैटरी भी यूज कर सकते हो या फिर किसी मोबाइल चार्जर से भी चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। यहाँ पर मैं एक तैंतीस ओम का रेजिस्टेंस यूज करूंगा दोस्तों, इसका कलर कोड आप देख सकते हैं। और इस रेजिस्टेंस के एक सिरे को हम कनेक्ट कर देंगे बैटरी के पॉजिटिव वाले टर्मिनल पे। दोनों बैटरी के किसी भी एक पॉजिटिव वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो रेजिस्टेंस है उसका दूसरा सिरा उसको हम कनेक्ट करेंगे ये जो हमारी लाइट्स है उसके पॉजिटिव वाले वायर पे। जो हमें एंड में दो वायर मिले थे, एक रेड और एक ब्लैक, तो रेड वाले को हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे और उसको सोल्ड कर देंगे। दोस्तों ये रेजिस्टेंस लगाना थोड़ा सा ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर नहीं लगाएंगे तो बैटरी का एमएच पावर जो है थोड़ा सा ज़्यादा है, वोल्टेज ज़्यादा है, जिसकी वजह से पास वाली एलईडी जो है ख़राब हो सकती है दोस्तों। तो यहाँ पर पॉजिटिव वाला वायर तो यहाँ पर रेजिस्टेंस के साथ कनेक्ट हो गया। अब नेगेटिव वाले वायर को इस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल पे हम कनेक्ट कर देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कनेक्ट करते ही हमारी सभी लाइट्स जो हैं कितनी अच्छी तरीके से ग्लो होने लगी। अभी रूम में बहुत ज़्यादा लाइट्स जल रही हैं। चलिए मैं इस लाइट्स को ऑफ करके दिखाता हूँ कि ये जो है कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है, कितना ज़्यादा कमाल का लग रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा लग रहा है। अब यहाँ पर जो हमने बड़ी बैटरी लगा दी उसके वजह से ये जो है लगातार चलता जाएगा और आप जो है इसे हमेशा यूज कर सकते हो दोस्तों। और दोस्तों आप इस बैटरी को चार्ज भी कर सकते हो। कैसे चार्ज करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। आप जो है इस बैटरी को चार्ज करने के लिए ये टी पी चालीस छप्पन charging protection module simply आप यहाँ पर लगा दीजिए और इसे बार बार चार्ज करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और इस चार्जिंग मॉड्यूल पे सब कुछ लिखा होता है कि कहाँ कौन से कनेक्शन करने हैं, तो कनेक्शन में आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। मैंने कई वीडियो में आपको बताया भी है इसका कनेक्शन कैसे करते हैं। अगर आपके पास वो चार्जिंग प्रोटेक्शन मॉड्यूल नहीं मिल पा रहा है तो आप जो है इस तरह का व्यवस्था बना सकते हैं, जिस तरह का व्यवस्था मैंने इस लाइट को बनाते समय इसमें लगाया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये लाइट जो है कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसको मैंने पिछली वीडियो में बनाया था, आप जो है उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर इसमें जो बैटरी लगाई थी मैंने, उसमें जो है मैंने सिंपल और पाँच छः रुपये में बनकर तैयार हो जाने वाला एक चार्ज करने का सिस्टम बनाया था, जिससे कि बैटरी ईजिली चार्ज हो जाए। तो वो सिस्टम भी आप यहाँ पर लगा सकते हो और बहुत ही ईजिली बैटरी को चार्ज कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर सभी कुछ ऑल सेट हो चुका है, सिर्फ एक चीज़ की कमी है, यहाँ पर एक स्विच लगाना बाकी रह गया है। तो स्विच लगाने के लिए यहाँ पर सिंपली रेड वाली वायर यानी पॉजिटिव वाले वायर को बीच से काट देंगे और उसमें जो है हम इस स्विच को लगा देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पुश स्विच है, पुश स्विच के दोनों टर्मिनल को इस रेड वायर पे हम कनेक्ट कर देंगे। तो चलिए इसको फटाफट से कनेक्ट कर देते हैं। अब हमारा ये जो पूरा सिस्टम है वो जो है स्विच से ऑन ऑफ हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सभी कुछ यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है, हमारे सभी लाइट्स एक साथ कनेक्ट हो चुके हैं। उसको पावर देने के लिए बैटरी भी लग चुका है, स्विच भी लग चुका है। आप बैटरी की जगह किसी मोबाइल चार्जर का भी यूज कर सकते हो, काफ़ी अच्छे से चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो दोस्तों अब जो है आप इस लाइट को कहीं भी यूज कर सकते हो, दिवाली पे सजाने के लिए या फिर अपने पूजा घर में भी रख सकते हो, काफ़ी सुंदर लगने वाला है ये दोस्तों। और ये जो है इसमें बैटरी लग चुकी है, ये बैटरी काफ़ी लंबी चलेंगी। आप इसे सिर्फ दिवाली पर ही नहीं कहीं भी सजा कर रख सकते हो और इसका यूज आप रेगुलर कर सकते हो, ठीक है। आप सालों भर इसका यूज कर सकते हो, ये जो है बहुत ही लंबा चलने वाला है। तो दोस्तों अब चलिए इन सभी को मैं एक जगह सजा कर जो है दिखाता हूँ कि ये जो है कितना ज़्यादा सुंदर लगेगा कहीं पर आप सजा देंगे तो।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इसे अपने छत के बरामदे पर लगा दिया है और ये जो है कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है देखने में। कोई दूर से देखेगा तो उसको और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखेगा। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ 10 लाइट्स का यूज किया था इसको बनाने में। आप चाहो तो और भी ज़्यादा लाइट्स खरीद कर ला सकते हो और कुछ इस तरीके से लगा सकते हो। बहुत ही सुंदर लगने वाला है ये आपके दिवाली पर अगर आप इसे सजा देते हो तो। और दोस्तों ये जो है बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं पड़ रहा है। आप सौ से डेढ़ सौ रुपये के बीच में आप इसको बहुत ही ईजिली अपने घर पर बनाकर तैयार कर लोगे। I hope दोस्तों आपको हमारा ये आइडिया पसंद आया होगा। तो दोस्तों आपको हमारे इस डेकोरेशन लाइट की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कैसे ही नए और अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद।